बीएड बैचलर ओफ एजुकेशन यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है हम बीएड में प्रीविएस येर के कोशन पेपर कर रहे हैं हम 2018 के सभी कोशन पेपर कर चुके हैं अगर आपने उनकी वीडियो नहीं देखिए तो प्लीज एक बार प्लेइलिस्ट में जाकर उनकी वीडियो देखिए मैं उपर आपको लिंक भी प्रवाइड कर रहा हूँ उस पर क्लिक करकर भी आप सभी वीडियो देख सकते हैं आज हम बियर हम बार फस्ट यर पेपर फोर पेड़ाजोजी ओफ़ citrus और ऐकोशन पेपर देख रहे हैं चलिए एक बार देखते हैं कि यह कोशन पेपर कैसा आया था दो जाल सत्रा में ये देखिए बीएड फरस्ट येर जून दो अजार सत्रा पैड़ाजोजी ओफ इकनोमिक्स बीएड में एडमिशन के टैम पर आपने जो सब्जेक्ट सेलेक्ट करें हैं उनी के आपके पेपर होते हैं ये पेपर नमबर फोर्थ और पेपर नमबर फाइफ चलिए हम पेपर नमबर फोर्थ कर रहे हैं क्योंकि मैंने एकनोमिक्स सेलेक्ट किया हुआता तो मेरा एकनोमिक्स का पेपर है आपने जो सेलेक्ट करा आपका उसी का पेपर होगा ये देखे सबसे उपर हमारी ये इमेल आइडी है बीएड बैचलर उफ एजुकेशन आपको बीएड के किसी भी सब्जेक्ट में किसी भी टोपिक में कोई भी डाउट हो आप हमसे पूछ सकते हैं मेल करकर या आप यूटूब वीडियो के नीचे कमेंट बुक्स में भी अपना कोशन पूछ सकते हैं आपको 100% रिप्लाई मिलेगा हमारा यूटूब चैनल भी बीएड बैचलर उफ एजुकेशन के नाम से ही है आप उसे सब्सक्राइब करिए ताकि आपको लेटस्ट वीडियो मिल सके चलिए पढ़ते हैं टाइमिंग 3 आवर्स मार्क्स 80 ये पेपर भी 3 गंटे का होता है और 80 नंबर का होता है इसके अंदर भी टोटल 9 कोशन होते हैं आपको कोई 5 करने है लेकिन कोशन 1 कमपल्सरी है कोशन 1 के अंदर 4 पाट होते हैं 4 चार चार नंबर के 11 नंबर का ये होता है वैसे 5 कोशन 16 नंबर का ये होते हैं हर unit में total 4 unit होती है हर unit में 2 कोशन होते हैं आपको कोई 1 कोशन करना होता है चलिए आप कोशन पढ़ लेते हैं हाँ मेरी आपसे एक सलह है कि प्लीज मेरी वीडियो को landscape mode में देखिए ताकि आपको वीडियो की किलियर्टी अच्छे से दिख सके चलिए कोशन नमबर वन Write note on the following Part 1 Importance of Economics in Education Part 2 Importance of Economics Club Part 3 Application of ICT in Teaching of Economics Part 4 Objective Type Test Unit 1 कोशन नमबर 2 Explain the meaning, nature and scope of economics as school subject Question 3 What do you mean by instructional objective? Discuss the cognitive objective given by Bloom Unit 2 Question 4 Define lesson plan Explain the necessary steps of lesson planning Also discuss the importance of writing lesson plan Question 5 Give pedagogical analysis of the topic of economic national income Unit 3 Question 6 What is the importance of taskbook for an economics teacher? What criteria should be kept in mind while selecting a good textbook? Question 7 Explain the skill of stimulus variation with the suitable example Unit 4 What is continuous and comprehensive evaluation? Explain its process How it is better than examination? Question 9 What do you mean by achievement test? What step will you follow while construction and achievement test? देखिए, यह चार unit है इनके अंदर हर unit के अंदर दो-दो कोशन है आपको कोई एक ही करना है ऐसा मत करना कि एक unit में दोनू कोशन आटाइम कर लो आपको एक ही कोशन के नंबर मिलेंगे ठीक है? इस बात का इस धहनक ना चलिए, अब मैं आपको हिंदी मीडियम का पेपर दिखा देते हूं एक बार यह देखिए यह हमारी email idea सबसे उपर be at bachelor of education at the rate gmail.com यह देखिए हिंदी मीडियम मालो के लिए यह आप screenshot ले सकते हैं यह देखिए आपको यह बहुत helpful करेंगे जब आप पेपर देने जाओगों से पहले देखोगे तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें